नमस्कार आज हम जियोग्राफिय और राजस्तान या राजस्तान की भूगोल के तैद यूनिट नमर फस्ट में फिजिकल फिचर्स या भौतिक स्वरूप या फिजियोग्राफिय और राजस्तान की बात करेंगी राजस्तान का फिजिकल फिचर्स या भौतिक स्वरूप की बात करें उससे पहले ये देखना जरूरी है कि राजस्तान का शैत्रफल काफिय अधिक होने की कारण इसका जो धरातलिय भाग है वो सबी जगे समान नहीं है राजस्तान विश्व की प्राचिन्तम भूखंडों का उफ्षिष है जहां पर अंगारा लेंड गौनवाना लेंड जो भाग थे प्राग अधियासिक काल में इन दोनों वुखंडों के मद्ये टैतिस सागर था जो राजस्तान का अधिकांस पच्छे में उत्री पूरी भाग टैतिस महासागर का ही अफ्षिष है राजस्तान में अरावली प्रवस्रंकला विश्व की प्राचिंतम प्रवत्मालाओं में से एक हैं जो गौनडवर्ना लेंड का ही भाग थे अब इसके बाद रीप बात करें के राजस्तान की पूरू भाग जो राजस्तान का पूरी भाग है वो मुख्य रूप से गंगा यमुना नद्यों की द्वारा निर्मित मैदान का ही भाग है और पच्छी में थार का मरुस्तली भाग है और दक्षने पूरी का पठारी भाग है जो गोंडवाना भूखन का अफ्षिस है इस प्रकार यदि देखा जाए तो राजस्थान में या राजस्थान के इसला करती हर प्रकार की प्राक रित्मान भौतिक स्वरूप के अधार पर यदि अपन रास्थान को बाटे या भौतिक स्वरूप के अधार पर भौतिक प्रदेशों में बाटे तो मुख्य रूप से चार प्रदेश या चार भाग अपन कर सकते हैं अब ये चार भाग अब सबसे वहरे बात करते हैं पण पछिमी रेतीला मैदान वेस्टन सेंडी प्लेंग दूसरा है अरा larvaul स्रेनी और पहड़ी प्रदेश अराहते रोली रेन्जेन हेली रीजन और तीस्रा है पूरिवी मैदान इस्टन प्लेंद और चौत है आपके दक्षनी पूरिवी रास्तान पठार जिसको हडोती का पठार भी का जयता है साउथ इस्टन राजस्तान प्लेट्ट तो मुख्य रूप से राजस्थान को चार भोतिक प्रदेशों में बांटा जा सकता है पच्छी में रेतिला मैदान, अरावलिस्ट्रेनी और पहाड़ी प्रदेश, पूरी मैदान और दक्षने पूरी रास्तान पठार या हडोतिक पठार अब इसमें से पच्छी में रेतिला मैदान या वेस्टरन सेंडी प्लेन जिसकी बात कर रहे हैं वह आपके यह हैं सेंडी प्लेन्स यह वाला जो पूरा भाग है यह आपके राजपच्चिमी रेतला मैदान यह वेस्टन संडी प्लेन अब दूसरा है अरावली स्रंणी और पहाड़ी पर देश अरावली यह अरावली स्रंणी और पहाड़ी पर देश जो आपके दूसरा भोत् Infotif खालब हो ख्योंब है अरावली Alejнос और शलया दो ये संदि प्लयन इसके बाद में ये अरावली infrared वाला हग अब है अब थिसरह इश्टन प्लैंड पुरा में। ने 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 ये भाग यहांसे लगाकर यहां तक ऐह ये पूरा इस्टन प्लेन या पूरी मैदाने भागे और सबसे दक्सिन ये दक्सिन पूरी ये है आपका हाडोती पठान तो राजस्तान को भौतिक परदेश से दिये अपनबात करें तो फ्रस्त यह हो गया संडी प्लेन फिर अरावली उसके बाद में इस्टन प्लेन और ये हाडोती प्लेन तो आपको ध्यान रखना है कि यह भौतिक वत्मान शोरूप है राजस्तान का वर्तमान भौतिक शोरुप जो दिखाई दे रहा है जैसे ये पूरी रास्तान का उसके आदार पे अपन चार भौतिक परदिश्वम रास्तान को बाढ़ सकते हैं जिनकी अलग-अलग विशेश्ता हैं एक भाग तो ये हो गया तुसरा ये हिले एरिया हो गया तुसरा ये प् पूर्वी और फिर ये हडोती का पढ़ारों तरने बाद